ये जो पिक्चर पोस्ट करी है Bayley ने, इसको हल्के में लेने की गलती हल्के से भी या गलती से भी मत कर देना, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने Larry के साथ ये फोटो पोस्ट की है और सोशल मीडिया पर तो Larry की पॉपुलैरिटी है, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू शॉप पर भाई लेजेंड्स को, सुपरस्टार्स को पीछे छोड़ दिया है Larry ने, जो कि CM Punk का डॉग है। मैंने बोला था हर एक कुत्ते का दिन आता है, लेकिन ये कुत्ते का दिन नहीं, ऐसा चल रहा है कि पूरी इसकी सदी चल रही है। और यहाँ पे Bayley ने कैप्शन भी बड़ा इंटरेस्टिंग लिखा है कि कोलैबोरेटिंग न्यू मर्च आइडियाज, क्योंकि इतनी ज़्यादा जो Larry की पॉपुलैरिटी है वो इस समय चल रही है, जबकि CM Punk अभी डब्ल्यू डब्ल्यू टेलीविजन से ऑफ है। तो ये बहुत ही बड़ी बात है भाई अपने आप में। मैं तो I think अभी मैंने इसको देखा, जो इतना शायद पहले वीडियो में बताया भी था, अभी जब दो दिन का मैंने ब्रेक लिया था। तो जो भी है, Larry के तो बल्ले बल्ले है। और मैं ये सोच रहा हूँ कि इसके पैसे वैसे कैसे बंटते होंगे, क्या जो पैसे कमाए जा रहे हैं Larry, Larry की मर्चेंडाइज से, उससे Larry का जीवन भी का स्टेटस है, लाइफस्टाइल है, उसको क्या क्या CM Punk बढ़ाते होंगे, ये अपने आप में एक अलग ही टॉपिक है। और welcome है आपका Voice Of Wrestling के एक और नए एपिसोड में। और भाई पिछले कुछ घंटों में एडम पियर्स के Twitter अकाउंट पे कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा और कंफ्यूजन क्रिएट करती हैं। अभी किससे रिलेटेड है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो उन्होंने ये एक ट्वीट किया जहाँ पे सेथ रॉलिंस का ये पुराना वाला आर्किटेक्ट वाला टाइम है, मिक फोली जब जनरल मैनेजर हुआ करते थे, तो मैंने ये रियलाइज़ किया अच्छा एडम पियर्स तब से हैं, मतलब ये फोटो के अंदर वो दिख रहे हैं। अभी कुछ चीज़ समझ में आई, ये लगा कि चलो सेथ रॉलिंस की स्टोरी है उससे कुछ रिलेटेड हो सकता है कि फिफ्थ मेंबर वाला। फिर दूसरी चीज़ जब उन्होंने डाली भाई, तो ये तो काफ़ी इंटरनेट को हिलाने वाली थी। यहाँ पे पॉल हेमन आप देख सकते हो और स्ट्रेचर पर लेटे हुए हैं BROCK LESNAR, और पीछे फ्रेम में आपको एडम पियर्स भी दिख जाएंगे। अब इससे आपको ये मतलब मत निकालना कि पॉल हेमन, मतलब बेसिकली एक फोटो चाहिए थी एडम पियर्स को जिसमें वो भी हो और साथ में BROCK LESNAR भी हो, साथ में पॉल हेमन भी हो, तो इसलिए उन्होंने फोटो पोस्ट कर दिया। और इसके बाद अब जब दोनों फोटोज को लोग ऐसे कहीं ना कहीं लिंक बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्या इसका मतलब ये है कि पॉल हेमन, जैसे मैंने आपको बोला था एक वाइल्ड स्पेकुलेशन है कि वो BROCK LESNAR को लेके आएंगे और वो ज्वाइन करेंगे रोमन रेंस की ब्लड लाइन को और वो एंटर कर जाएंगे वॉर गेम्स वाले मैच के अंदर। तो भाई यहाँ सब लोगों ने एडम पियर्स को लपेटना भी शुरू कर दिया, क्योंकि आपको पता है ये यूएसए मॉडर्न वेस्टर्न जो अमेरिकन फैंस, जो भी आपको इन्हें बोलना हो, वो थोड़ा सा काफ़ी इस चीज़ के ऊपर उस तरीके से रहता है कि BROCK LESNAR का नाम लेना भी नहीं चाहिए। जबकि मैं तो I think अभी इसी चीज़ इसी ओपिनियन के ऊपर रहना चाहूँगा कि पहले चीज़ें प्रूफ तो हो जाए, सामने तो आ जाए क्या हुआ है एक्चुअल में, क्या सीन है। हाँ जब वो प्रूफ हो जाता अगर गड़बड़ा तो भाई फिर ठीक है, फिर हम भी साइड हट लेंगे उन चीज़ से, क्योंकि वही सबसे ज़्यादा एक अच्छी चीज़ होगी और वही होनी भी चाहिए। लेकिन इसके बाद उन्होंने एक और ट्वीट किया और इस ट्वीट में आप देखो भाई एडम पियर्स हैं और बिगी है। अब लोगों का हो गया दिमाग खराब, कह रहे हैं भैया कैप्शन वगैरह डालो तब तो हमें पता चले कि तुम कहना क्या चाह रहे हो, क्योंकि फिर इससे तो ये लग रहा है कि चीज़ें तो बहुत सारी टीज कर दी एडम पियर्स ने, लेकिन मतलब किसी का कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। तो लोग कह रहे हैं भाई हमें फेक जो होप्स है वो देना बंद कर दो। फिर किसी ने ट्वीट किया कि अरे तुम भी तो फिफ्थ मेंबर बन सकते हो, तो उससे लगा कि शायद ये पांचवें बंदे की ही बात कर रहे हैं एडम पियर्स, और ये फोटो उन्होंने पोस्ट कर दी जो I think Paul Heyman के साथ मैच हुआ था उनका रोमन रेंस के साथ हुआ था ये ब्लड लाइन की स्टोरी में ही, और इस पर वो सोचने वाली इमोजी डाले। और उसके बाद तो फिर जो रैंडम फोटोज हैं वो थोड़ी और आनी शुरू हो गई एडम पियर्स के अकाउंट से। तो पता नहीं इन सारी चीज़ों का मतलब क्या बना सकते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा जो हाईलाइटिंग या टॉकिंग पॉइंट रहा है यहाँ से वो यही है कि BROCK LESNAR क्या पांचवें बंदे बनने वाले हैं और एडम पियर्स ने अगर इस फोटो को पोस्ट किया है तो इसका मतलब क्या है। देखो इसके तरीके बहुत सारे निकाले जा सकते हैं, अब आपके दिमाग में जो चीज़ फिट हो रहा है आप मुझे बता सकते हो, लेकिन कंफ्यूज बहुत ज़्यादा कर दिया उस चीज़ में एडम पियर्स ने, जो कि ऑलरेडी कंफ्यूजिंग है। अभी कल वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि सीएम पंक जो है कॉम्प्लेक्स कॉन में आए थे और यहाँ पे जब उनसे शील्ड के बारे में, सेथ रॉलिंस के बारे में, रोमन रेंस के बारे में क्वेश्चन किया गया तो बड़ा इंटरेस्टिंग आंसर था इसके ऊपर सीएम पंक का। वो बता दें कि ऐसे शील्ड के टाइम से ही वो रोमन रेंस, सेथ रॉलिंस दोनों को जानते हैं और जब रिलेशनशिप की बात आती है कि मेरा रोमन रेंस के साथ रिलेशन कैसा है, मेरा सेथ रॉलिंस के साथ रिलेशन कैसा है, तो उस चीज़ को बताने का सिर्फ एक ही तरीका है, वो है डब्ल्यू डब्ल्यू टेलीविजन को एक स्टोरी लाइन के तौर पे दिखाने का। मतलब सीएम पंक ने यहाँ पे कुछ नहीं बताया भाई, और अगर आप देखोगे भी तो हमको कभी कुछ पता ही नहीं चला। मतलब चलो सीएम पंक और सेथ रॉलिंस तो ऑलरेडी एक फ्यूड में इन्वॉल्व हो गए थे तो उनका तो चलो ठीक है, कभी भी सीएम पंक ने ऐसे रोमन रेंस के बारे में क्या रिलेशन है, तारीफें भले दोनों ने एक दूसरे की कर दी होंगी, लेकिन कैसा वो एक दूसरे के बारे में लेजिट फील करते हैं वो कभी उन्होंने यूज़ किया ही नहीं, और अब तक भी सीएम पंक उस बात को नहीं बता रहा, तो शायद सारा वो जो माल मसाला है वो इस फ्यूड के लिए सेव करके रख रहे हैं। और भाई अभी जैसे हम बात करते हैं ना कि रोमन रेंस यार कुछ टाइम में हॉलीवुड चले जाएंगे, भाई बंदे के पास जाने के लिए जगह कहाँ है, कितने सारे तो ऐसे फ्यूड ऐसे मैचेस है जो कि अब लोग इंटरेस्टेड है देखने के लिए, तो वो सारी चीज़ें तो डब्ल्यू डब्ल्यू निपटाएगी पहले रोमन रेंस को, वो तो करवाएगी भाई, क्योंकि वो तो ऐसी चीज़ें डब्ल्यू डब्ल्यू बिल्कुल वो अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करेगी। तो फिर उस हिसाब से लगता है कि टाइम अभी शायद लंबा ही है। फिर डब्ल्यू डब्ल्यू से ब्रेक पर हैं रॉक, तो अपने बाकी सारे धंधों में वो बिजी होंगे, और उस समय उनकी एक फोटो निकल के आई है सोशल मीडिया पे, यहाँ पे मोआना माउई क्या बोलते हैं भाई पता नहीं यार, मुझे नहीं पता क्या बोलते हैं, ऐसा तो कुछ रॉक बोलते रहते हैं, उसी मूवी प्रोजेक्ट कौन सा शूट है क्या है, लेकिन यहाँ पे भाई आप देख सकते हो रॉक काफ़ी तगड़े दिख रहे हैं, जो कि वो हैं भी हमेशा से, और लंबे बाल हैं वो नहीं है उनके, तो वो उन्होंने लगा लिए हैं। तो लोग इसमें ऐसे मैं देख रहा था कौन में लिख रहे हो भाई रॉक ऑलरेडी इतना चौड़ा है और कितना चौड़ा होना है ऐसे, जो कि यहाँ पर लग भी रहे काफ़ी हट्टे कट्टे बड़े। वैसे इतना मुझे तो रॉक नहीं फर्क पड़ता क्या कर रहे हैं हॉलीवुड में, भाई डब्ल्यू डब्ल्यू में आओ तुम जल्दी से। ये जो मैं आपको बात बताने वाला हूँ इसके ऊपर मुझे आपका ओपिनियन चाहिए और इसीलिए मैं आपके साथ शेयर भी कर रहा हूँ ये। तो केविन नैश ने ब्रॉन्सन रीड के बारे में एक ऐसी चीज़ बोली है जो कि ओल्ड स्कूल है या अब भी काम करती है, वो आप लोग बताना। उन्होंने ये बोला कि अब तक ब्रॉन्सन रीड को जिस तरीके से ट्रिपल एच ने दिखाया था वो एक लेजिट मॉन्स्टर की तरह था, लेकिन अब जैसे उसने प्रोमो कट कर लिया तो उसको ह्यूमनाइज कर दिया गया एक तरीके से कि भाई ये बंदा मॉन्स्टर नहीं है, ये थोड़ा इसको थोड़ा नॉर्मल दिखा दिया। तो वो केविन नैश ने बोला कि चीज़ नहीं होनी चाहिए, और यही चीज़ ब्रॉन स्ट्रोमैन के साथ भी कर दी थी डब्ल्यू डब्ल्यू ने, इस वजह से ब्रॉन स्ट्रोमैन का भी जो सिक्का है उसके बाद वो चलना बंद हो गया था। मेरे ख्याल से मैं इसको ऐसे देखता हूँ कि भाई अब ये मॉडर्न टाइम आ चुका है, वो टाइम नहीं है कि जब तुम बंदे को बिल्कुल ऐसा पागलों की तरह दिखाओगे। थोड़ा सा उसकी जो इंटेलिजेंट वाली साइड है, जो इंटेलिजेंस है ब्रॉन्सन रीड की, वो भी दिखती है, तो मुझे तो सही लगता है। केविन नैश ने हालांकि अपने टाइम के हिसाब से बात बोली है क्योंकि उस टाइम ऐसा ही होता था और शायद उनको लगता है वही सही है, बट मेरा इसके ऊपर थोड़ा डिफरेंट ओपिनियन है।
अब मॉन्स्टर भी हमको चाहिए जो कि मॉडर्न हो। बाकी अपना ओपिनियन बता देना। अगले साल की तो देखो हम बहुत बात कर रहे हैं कि नेटफ्लिक्स पर आएगी मंडे नाइट रॉ, तो डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए बहुत बड़ी चीज़ होने वाली है, लेकिन ये सारी चीज़ें अगले महीने दिसंबर से ही शुरू होने वाली हैं, क्योंकि अभी रिपोर्ट्स में ये पता चला है कि अगले ही महीने फर्स्ट वीक के अंदर डब्ल्यू डब्ल्यू नेटफ्लिक्स वाले शो के लिए कुछ तो अपना प्रीमियर, कुछ तो इवेंट, कुछ तो ऐसा बनाने वाली है जो कि रात हुई होगी सजी हुई डब्ल्यू डब्ल्यू के सुपरस्टार्स के साथ में। रात होगा दिन होगा वो मुझे नहीं पता, लेकिन ऐसे बोलते हैं ऐसे अवार्ड मूवी वूवी का होता है ना प्रीमियर, तो वो रात में ही करते हैं मोस्टली। तो उससे ऐसा ही कुछ डब्ल्यू डब्ल्यू करने वाली है और वो डब्ल्यू डब्ल्यू एक हाइप की तरह यूज़ करेगी कि भैया देखो एडवांस में बता के चल रहे हैं कि अगले साल, मतलब अगले साल और जो अगला महीना आने वाला है उसमें कुछ बड़ा होने वाला है, जो कि ऑब्वियसली मंडे नाइट रॉ का नेटफ्लिक्स वाला मूव है। I think वहाँ से कुछ अनाउंसमेंट्स भी आ सकते हैं, जो भी हमारे दिमाग में कंफ्यूजन है ना कि एग्जैक्टली किस तरीके से होगी मंडे नाइट रॉ ऑन नेटफ्लिक्स। चलो ये तो पता चल गया तीन घंटे की होगी, वो तो क्लियर है, लेकिन और भी बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि अभी हमको थोड़ी पता क्या होने वाला है, वो तो शायद उस इवेंट से पता चल सकती है। और देखते हैं वहाँ पे कौन कौन से सुपरस्टार्स आते हैं, क्या पता वहाँ से स्टोरी की भी शुरुआत कर दे पहली मंडे नाइट रॉ के लिए और नेटफ्लिक्स। बहुत सालों से मेरे दिमाग में ये था कि चल क्या रहा है लिंडा मैकमैन और विंस मैकमैन के बीच में। मुझे हमेशा से ही लगता था कि शायद दोनों अब साथ में है नहीं, और अब फाइनली पहली बार पब्लिकली ये बात पता चली है लिंडा की साइड की तरफ से, उनके अटॉर्नी की तरफ से, कि अब विंस मैकमैन और लिंडा मैकमैन साथ में नहीं है। और मुझे लगता है कि ये शायद बात पब्लिकली अब आई है, लेकिन ये बहुत सालों पहले ही हो चुकी है जब हमने लिंडा मैकमैन को भी डब्ल्यू डब्ल्यू में कम देखना शुरू कर दिया था, क्योंकि फिर वो समझ में आ गया था कि हाँ कुछ तो अंदर शायद सही है नहीं, और ऊपर से विंस के फिर इतनी सारी चीज़ें भी आई थी। तो ये आई थिंक अब हो चुका है ऑफिशियल कि दोनों साथ में नहीं है। तो मतलब जस्ट एक फैक्ट है, एक इन्फॉर्मेशन है जो दिमाग में आ चुकी है। यार बॉबी लैशली का जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ रहा है मैं उनको लेके और कंफ्यूज होता चला हुआ जा रहा हूँ कि चला क्या था बॉबी लैशली के साथ और डब्ल्यू डब्ल्यू से गए कैसे, क्योंकि हमने एक बार को तो ये सुना था कि एक चाह है बॉबी लैशली की जो उनको मिल नहीं रही, उसकी वजह से डब्ल्यू डब्ल्यू कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू नहीं कर रही है। लेकिन भाई यहाँ पे तो कुछ और ही मामला आया है। बॉबी लैशली ये कहते हैं कि वो ऐसा चाहते थे कि वो डब्ल्यू डब्ल्यू में और भी ज़्यादा टाइम रुके। वो कह रहे थे कि मैं अभी, उन्होंने बोला ये कि मैं एक दो साल तीन साल रुक के फिर ऐसा कुछ सोचता कि यार ये स्ट्रीट प्रॉफिट्स के बंदे मेरे पे टर्न करें और मैं और टाइम देना चाहता था, लेकिन वो चीज़ हो नहीं पाई, ऐसा बॉबी लैशली बोल रहे हैं। अब तो यहाँ पे कुछ अलग ही लग रहा है मामला कि मतलब डब्ल्यू डब्ल्यू ने खुद से बॉबी लैशली का कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू नहीं किया, ये बहुत ही स्टूपिड सी चीज़ लगती है भाई मैं। चलो एक बार को वो तो मैं समझ रहा था कि चल बॉबी लैशली को ही कोई चीज़ चाहिए उस वजह से कॉन्ट्रैक्ट उनका हुआ नहीं, लेकिन अगर अंदर से ही ऐसा बोला गया कि भाई हमको ज़रूरत नहीं है बॉबी लैशली की, तो वो थोड़ा सा मेरे लिए ऑफ है। और इस बात को तो फिलहाल बॉबी लैशली एडमिट कर रहे हैं। वैसे अब देखो डब्ल्यू डब्ल्यू से बाहर वो क्या कर रहे हैं आने वाले साल में, वो ज़्यादा मैटर करता है। मे बी उनकी उनकी इच्छा है कि वो डब्ल्यू डब्ल्यू में ही रिटायर हो, तो शायद हो सकता है वो चीज़ आगे दिख जाए, पता नहीं। वैसे डब्ल्यू डब्ल्यू ने ऐसा किया क्यों है और आउट ऑफ नोवेयर ये चीज़ निकल के कहाँ से आई है, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू ने एज का जो नेम है, एडम कोपलैंड जो नेम है, मतलब एडम कोपलैंड नहीं, वो एडम कोपलैंड नहीं, वो तो उनका नेम है, एज जो उनका डब्ल्यू डब्ल्यू का नेम है उसके लिए ट्रेडमार्क रजिस्टर कर लिया है, यानी कि वो डब्ल्यू डब्ल्यू की ही प्रॉपर्टी। आई थिंक इस उन्होंने इसको रिन्यू किया है, क्योंकि ये तो आई थिंक उनके पास पहले से ही होगा, वरना ये नाम लेके एडम कोपलैंड अब तक ऑल एलीट रेसलिंग के अंदर ही उसी नाम से चल रहे थे। फिलहाल तो वैसे वो बैठे हुए हैं साइड में, उनके पैर वैर में लग गई थी, अभी उसका रिकवरी वाला टाइम चल रहा है। लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू छोड़ती नहीं है अपनी चीज़ें, चाहे सुपरस्टार कैसा भी हो या क्या हो, जो उनको ट्रेडमार्क करना वो कर लेते हैं। इस मामले में उनका उनका जो काम है वो पूरा पक्का है। अरे भाई लगता है एक और बड़े ड्रामा के लिए आप लोगों को रेडी हो जाना चाहिए। अभी जेक पॉल और माइक टायसन के बीच में बॉक्सिंग मैच, बॉक्सिंग फाइट जो भी आपको बोलना है वो हुआ था, वो बहुत ही ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल रहा, क्रिटिसिज्म बहुत ज़्यादा उसको मिला। नेटफ्लिक्स पर उसने बहुत अच्छे नंबर्स ड्रॉ किए, बिजनेस उसने बहुत अच्छा बना के दिया। और वहीं से मैंने सिर्फ आपको एक ही चीज़ बताई थी और वो था, मेरे को तो नहीं लेना देना भाई उन्होंने क्या किया बॉक्सिंग में, कि लोगन पॉल ने माइक टायसन को सामने बोला भाई मेरे सामने आ गया तो, तो खत्म ही कर दूंगा मैं। अब भाई एक्चुअल में डब्ल्यू डब्ल्यू ई इस आइडिया को, इस प्लान को कंसिडर कर रही है कि रेसलमेनिया 41 में लोगन पॉल का मैच होगा किसके साथ, सही समझ रहे हो, माइक टाइसन के साथ। तो सोच रहे हो क्या डब्ल्यू डब्ल्यू ई का next level plan, strategy, business idea ये हो सकता है। लोगन पॉल वैसे ही काफी ज्यादा अभी इस चीज से हाइप में आए हुए हैं क्योंकि वो जेक पॉल और माइक टाइसन की फ्यूड को इतनी ज्यादा हाइप मिली। लोगन पॉल भी वो हाइप रखते हैं जेक पॉल जैसी सोशल मीडिया के ऊपर, पता नहीं कौन ज्यादा, लेकिन I think एक मिलियन तो जो फॉलोवर्स हैं Instagram पे वो ज्यादा। तो चलो मैं जेक पॉल को ही ऊपर रख रहा हूँ, लेकिन लोगन पॉल भी बहुत अपना कुछ काम करते रहते हैं, प्राइम ड्रिंक जो सबने सब हमने देखा है। तो अब डब्ल्यू डब्ल्यू ई उस बॉक्सिंग फाइट की हाइप को कैसे अपनी कंपनी में भी लेके आ जाएगी कि भैया देखो हम ये चीज़ डिलीवर कर रहे हैं। और ऑब्वियसली वो बॉक्सिंग फाइट को भी लोग स्क्रिप्टेड बोलते हैं, अब डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर तो स्क्रिप्टेड ही है तो वो और बढ़िया है। तो शायद रेसलमेनिया 41 में एक बड़ी अट्रैक्शन की तरह इस मैच को यूज़ किया जा सकता है। अभी कंफर्मेशन कुछ बहुत ज़्यादा नहीं है, प्लान्स में है डब्ल्यू डब्ल्यू ई के लिए, तो अगर थोड़ा भी एग्जीक्यूशन सही बन रहा है तो रेसलमेनिया 41 के लिए एक मैच आपके लिए Logan Paul versus Mike Tyson का है। और ये मैच कितना ज़्यादा डब्ल्यू डब्ल्यू ई को आई बॉल्स लेके आ सकता है वो शायद अभी हम लोग इमेजिन भी नहीं कर सकते। कल रोमन रेंस और कोडी रोड्स का क्या सिस्टम रहने वाला है आगे, वो किस ब्रांड पर होंगे, तो हमने डिस्कस कर लिया था कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई का प्लान है नहीं उनको स्मैकडाउन ब्रांड से हटाने का, लेकिन the Rock people's champion Dwayne the Rock Johnson final boss को लेकर डब्ल्यू डब्ल्यू ई के क्या प्लान्स हैं उसके ऊपर भी थोड़ा सा प्रकाश डाला गया है। और बात यह है कि रॉक भी वो सुपरस्टार होंगे जो किसी ब्रांड के लिए स्पेसिफिक नहीं होने वाला है, यानी कि अब जब आपको रॉक का भी बिल्ड दिखेगा रेसलमेनिया के लिए, वो जो भी मैच होने वाला है वो अपने आप में अलग ही टॉपिक है, उस टाइम पर भी आपको मंडे नाइट रॉ के साथ साथ रॉक स्मैकडाउन में भी देखने को मिलेंगे। यानी सिमिलर ही है ना फिर तो, जैसे हमने पिछले साल रेसलमेनिया, मतलब इसी साल वाले रेसलमेनिया का बिल्ड देखा था, जब जरूरत थी मंडे नाइट रॉ पर भी थे वो, स्मैकडाउन में भी थे। एक तो सरप्राइज अपीयरेंस भी उनकी जो कोडी रोड्स के सामने हो गई थी वो तो भाई, क्योंकि रॉक की सरप्राइज अपीयरेंस हमेशा ही बड़ा बड़ा वाला सरप्राइज होती है, तो फिर रॉक आपको दोनों ही ब्रांड्स पर दिखेंगे। यार ये सोच सोच के तो लग रहा है कि क्या ही खतरनाक माहौल, मूवमेंट्स और शोज होने वाले हैं डब्ल्यू डब्ल्यू की रेसलमेनिया 41 तक। जॉन मॉक्सली, डीन एम्ब्रोज, यार क्या क्या बातें बोल जाते हो आप। तो एक फिर से बड़ा कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट आया है जॉन मॉक्सली का, जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू के अगेंस्ट तो नहीं है लेकिन साउंड डब्ल्यू डब्ल्यू के अगेंस्ट ही कर रहा है। उन्होंने बोला कि एईडब्ल्यू कंपनी को सक्सेस होना ही पड़ेगा, इसको बड़ी ऊंचाइयों पर लेकर जाना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो ये प्रोफेशनल रेसलिंग जो पूरी है ये 20 साल फिर से पीछे चली जाएगी। और वो कहने से उनका मतलब है कि लोगों को फिर से उन उस सारी प्रोसेस के थ्रू गुजरना पड़ेगा। I think वो इसको इस तरीके से देख रहे हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू ही ओनली रेसलिंग कंपनी है जो इतनी बड़ी है, तो फिर ऐसे में बाकी जो पूरा ये ये जो इंडस्ट्री है वो ग्रो होने में मुश्किल होती है, तो एईडब्ल्यू को ऊपर जाना ही पड़ेगा ताकि अब जो नए टैलेंट्स भी आए उनके लिए भी सारी चीज़ें हो। तो अब जो सब कुछ है वो आज की जनरेशन के हाथों में है कि ये एईडब्ल्यू को कहाँ लेके जा सकते हैं। अब देखो ये डब्ल्यू डब्ल्यू के अगेंस्ट तो नहीं बोला उन्होंने, लेकिन साउंड कुछ कुछ ऐसा ही कर रहा है कि जैसे कि वो नहीं चाहता कि डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी ऊपर जाए, बल्कि वो एईडब्ल्यू कंपनी को आने वाले टाइम में आगे देखना चाहते हैं। ऑब्वियसली उस समय एडब्ल्यू कंपनी के साथ साइंड है, तो ऐसी बात बोलने का उनका जो थोड़ा सा लॉजिक है वो भी बनता है। बाकी डीन एम्ब्रोस की डब्ल्यू डब्ल्यू में एंट्री के लिए ये जो वीडियो आपको भी आपके स्क्रीन, स्क्रीन पर दिख रही है, इसको तो बिल्कुल भी देखना मिस मत करना। ये वीडियो आपको अच्छी लगी भाई तो इसे लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसी और मस्त वीडियोस के लिए, और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।